आज से हम Microsoft office शुरू करने वाले हैं। Microsoft office शुरू करने से पहले ADCA computer course के अंतर्गत हमने आपको एमएस पेंट क्या होता है, नोटपैड क्या होता है, वर्ड पैड क्या होता है, इससे संबंधित हमने इस पर वीडियो बना रखा है। अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वो वीडियो आप जरूर देखें। उसके बाद Microsoft office का वीडियो आप देखें। Microsoft office के अंतर्गत कई भाग आते हैं, जैसे MS Word, MS Excel, MS PowerPoint, MS Access. हम एक एक करके सभी पार्ट के बारे में जानेंगे। Ms word क्या है, सबसे पहले इसको हम समझ लेते हैं। Ms word में हम कौन-कौन से डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। Ms word Microsoft office का एक भाग है। Ms word में हम बहुत से वर्क कर सकते हैं। आई कार्ड बना सकते हैं, रिज्यूम बना सकते हैं, क्वेश्चंस पेपर बना सकते हैं, किसी भी प्रकार का डिजाइन बना सकते हैं और ऑफिस से संबंधित सारा वर्क हम Ms word में कर सकते हैं। ये काफी डिमांडेड एप्लीकेशन है। तो चलिए जानते हैं Ms word के बारे में। तो सबसे पहले हम जानते हैं Ms word आप कैसे ओपन कर सकते हैं। Ms word आप तीन तरीके से ओपन कर सकते हैं। ओपन करने का पहला तरीका है, आप अपने कीबोर्ड से विंडो प्लस आर बटन को प्रेस करें। रन कमांड ओपन होने के बाद यहां पर आप टाइप करें विन वर्ड। टाइप करने के बाद यहां पर ओके कर दें, आपका Ms word open हो जाएगा। अब हम जान लेते हैं दूसरे तरीके से कैसे Ms word open कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको क्लोज कर लेते हैं। दूसरे तरीके से Ms word को ओपन करने के लिए सबसे पहले स्टार्ट बटन पर आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहां पे सर्च बटन आपको दिखाई दे रहा है राइट साइड में, यहां पर क्लिक करें और टाइप करें Ms word. टाइप करने के बाद नीचे की तरफ इसके आइकॉन पर देख सकते हैं, इस पर क्लिक करें। तो इस प्रकार आप अपने Ms word को ओपन कर सकते हैं। तीसरे तरीके से Ms word को ओपन करने के लिए सबसे पहले स्टार्ट बटन पर क्लिक करें और इसके बने शॉर्टकट पर आप क्लिक करें। इस प्रकार भी आप Ms word को ओपन कर सकते हैं। आप तीन में से किसी भी ऑप्शन का यूज करके Ms word को ओपन कर सकते हैं। ऊपर की तरफ जो नीले रंग की पट्टी आपको दिखाई दे रही है जिस पर डॉक्यूमेंट वन लिखा हुआ है, इसको हम बोलते हैं टाइटल बार। जब भी किसी अपने डॉक्यूमेंट्स को या किसी वर्क को आप कंप्लीट करके उसको सेव करेंगे तो टाइटल बार में उसका नाम डिस्प्ले होगा। अभी हमने किसी भी फाइल को सेव नहीं किया है, इसलिए बाय डिफॉल्ट डॉक्यूमेंट वन आपको दिखाई दे रहा है टाइटल बार में। टाइटल बार के बाद अगला ऑप्शन हमारा है क्लोज बटन। अगर इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका Ms word क्लोज हो जाएगा। उसके बाद अगला ऑप्शन हमारा है रिस्टोर डाउन का। अगर इस पर आप क्लिक करते हैं तो आपका Ms word थोड़े छोटे भाग में हो जाएगा। पुनः इस पर आप क्लिक करेंगे तो Ms word आपका बड़ा हो जाएगा। उसके बाद अगला ऑप्शन हमारा है मिनिमाइज का। अगर इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका Ms word task bar पे जाकर स्टोर हो जाएगा, यानी ये क्लोज नहीं हुआ है। अगर इसको ओपन करना चाहते हैं तो इसके बने आइकन्स पर आप क्लिक कर देंगे, ये ओपन हो जाएगा।
टाइटल बार पर ही लेफ्ट साइड आप देख सकते हैं, इसको बोलते हैं क्विक एक्सेस टूल बार। इसका यूज हम बेसिकली शॉर्टकट क्रिएट करने के लिए करते हैं। शॉर्टकट कैसे क्रिएट किया जाता है, इसके लिए आप इसके ड्रॉप मेनू पर क्लिक करें। यहाँ पर कुछ ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर न्यू है, ओपन है, सेव है। इन तीनों ऑप्शन पे टिक लगा है, यानी इसका मतलब यहाँ पर इसका शॉर्टकट क्रिएट है। अगर जिस पे भी टिक लगा है उसके टिक को आप हटा देंगे, वहां से उसका शॉर्टकट हट जाएगा। जैसे यहाँ पे सेव वाले पे आप देख सकते हैं टिक लगा हुआ है, अगर हम इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे सेव ऑप्शन का टिक हट जाएगा। ड्रॉप मेनू पर आप क्लिक करें, यहां से जो भी ऑप्शन आपको चाहिए उस पर आप टिक कर देंगे, वो ऑप्शन यहां पर ऐड हो जाएगा। क्विक एक्सेस टूल बार का यूज हम इमीडिएटली किसी वर्क को करने के लिए करते हैं। क्विक एक्सेस टूल बार में भी यही ऑप्शन आपको मिलते हैं। तो आप यहाँ ऑफिस बटन से भी इस ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं या फिर इसका शॉर्टकट क्रिएट करके भी इन ऑप्शन का यूज आप कर सकते हैं। टाइटल बार के ठीक नीचे आप देख सकते हैं home, insert, page layout, reference, mailing, review, view. इसको हम बोलते हैं मेन्यू बार। इन्हीं का यूज करके हम क्या करते हैं, अपने डॉक्यूमेंट को रेडी करते हैं। इसके बाद मेन्यू बार के बाद आप नीचे की तरफ देख सकते हैं, इनको हम बोलते हैं ribbon, clipboard, font, paragraph, style, editing. Ribbon bar के बाद आप देख सकते हैं इसको बोलते हैं रूलर बार। ये हमारा वर्क एरिया है जहां पे हम अपने डॉक्यूमेंट को रेडी करते हैं। उसके बाद नीचे की तरफ आप देख सकते हैं इसको बोलते हैं स्टेटस बार। यहाँ पर आप जितने भी पेज लिए रहेंगे वो यहाँ पे स्टेटस बार पे डिस्प्ले करेगा कि आपने कितने पेज ले रखा है। उसके बाद वर्ड, इस पे जितने भी वर्ड आप टाइप किए रहेंगे यहाँ पर आपको शो करेगा कि कितने आपने वर्ड ले रखा है। उसके बाद स्टेटस बार में राइट साइड आप देख सकते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के अलग अलग लेआउट आपको दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया है स्टेटस बार में जूम बार। अपने डॉक्यूमेंट को आप यहाँ से जूम इन कर सकते हैं और यहाँ प्लस के आइकॉन पर क्लिक करेंगे तो जूम आउट कर सकते हैं। राइट साइड में आप देख सकते हैं इसको बोलते हैं हम स्क्रॉल बार। इसका यूज हम करते हैं पेज को ऊपर नीचे करने के लिए। रूलर बार से पेज के मार्जिन को आप घटा बढ़ा सकते हैं इस प्रकार। लेफ्ट साइड से भी अपने मार्जिन को आप खिसका सकते हैं। पेज के चारों तरफ जो जगह छुटी हुई होती है उसको हम बोलते हैं मार्जिन। इसको हम बोलते हैं ऑफिस बटन। ऑफिस बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन दिया है न्यू का। तो जब भी आपको Ms word में कोई नया फाइल चाहिए तो आप यहाँ पर क्लिक करके नया फाइल ओपन कर सकते हैं। इसका शॉर्टकट होता है कंट्रोल प्लस एन। उसके बाद अगला ऑप्शन दिया है यहाँ पर ओपन। तो आपने Ms word में कोई पहले से फाइल अगर बना के रखा हुआ है उसको यदि आप ओपन करना चाहते हैं तो ओपन ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। उसके बाद अगला ऑप्शन यहाँ पर दिया है सेव का। सेव ऑप्शन का यूज हम तब करते हैं जब आप किसी भी डॉक्यूमेंट को कंप्लीट करने के बाद उसे सुरक्षित रखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सेव पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए कैसे एक डॉक्यूमेंट को सेव किया जाता है वो हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक छोटा सा विंडो ओपन होता है। आप अपने सेव किए हुए फाइल को कहाँ रखना चाहते हैं उस लोकेशन को चूज करें। हम अपने फाइल को डेस्कटॉप पर रखना चाहते हैं तो हम डेस्कटॉप पर क्लिक करेंगे। अगर आपको यहाँ पर डेस्कटॉप ऑप्शन दिखाई न दे तो आप टाइटल बार के ठीक नीचे ड्रॉप मेनू पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे डेस्कटॉप का ऑप्शन दिख जाएगा। तो आप डेस्कटॉप पर क्लिक कर दें, यहाँ पे डेस्कटॉप आपको शो होने लगेगा। यहाँ पे डेस्कटॉप पर क्लिक कर दें।
और फाइल को जिस नाम से सेव करना चाहते हैं यहाँ पर फाइल का नाम दे दें। जैसे हम डेमो के नाम से फाइल को सेव करना चाहते हैं तो हमने डेमो यहाँ पर टाइप कर दिया। आप यहाँ पर क्लिक कर दें और आपका फाइल सेव हो जाएगा। और आप टाइटल बार में भी देख सकते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट वन पहले शो हो रहा था, अब यहाँ पे डेमो वन दिखाई दे रहा है। उसके बाद ऑफिस बटन पर फिर क्लिक करें। उसके बाद अगला ऑप्शन दिया है save as. Save as option का यूज हम तब करते हैं जब हमें पहले से कोई बने फाइल का नाम चेंज करना हो या उसका लोकेशन चेंज करना हो, तो सेव एज का प्रयोग हम करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले सेव एज पर क्लिक कर दें। यहाँ पर छोटा एक विंडो ओपन होगा और यहाँ देख सकते हैं जिस फाइल से हमने पहला नाम सेव किया था डेमो वन के नाम से, ये फाइल फिर से ओपन हो गई है। यहाँ पर हम फाइल का नाम चेंज कर देते हैं। उसके बाद आप उस लोकेशन को चूज करें, हम यहाँ पर डेस्कटॉप ले रहे हैं। उसके बाद आप सेव पर क्लिक कर दें, ये आपका फाइल सेव एज हो जाएगा। अभी जो फाइल आप टाइटल बार में देख सकते हैं जो डेमो वन के नाम से दिखाई दे रहा था वो अभी जी के नाम से दिखाई दे रहा है। चलिए उन दोनों फाइल को भी हम देख लेते हैं कहाँ पर फाइल हमारी सेव हुई है। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर मिनिमाइज करेंगे। मिनिमाइज करने के बाद यहाँ पे आप डेस्कटॉप पे देख सकते हैं पहली फाइल हमारे यहाँ पे डेमो के नाम से सेव है और दूसरी फाइल हमारा डेमो वन के नाम से सेव। तो ऐसे आप सेव और सेव एज का प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर अगला ऑप्शन दिया है प्रिंट का। यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। पहला है प्रिंट। अगर आप प्रिंट करना चाहते हो तो प्रिंट पर आप क्लिक करेंगे तो प्रिंट आपका फाइल हो जाएगा। अगर आप क्विक प्रिंट पे क्लिक करते हैं तो बिना पेज की सेटिंग की हुई आप पेज को क्विक प्रिंट कर सकते हैं। अगला ऑप्शन हमारा है प्रिंट प्रीव्यू। जब भी आप अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट करने से पहले देखना चाहते हैं कैसा वो दिखेगा तो प्रिंट प्रीव्यू पर आप क्लिक कर सकते हैं और आपका फाइल प्रिंट प्रीव्यू की तरह दिखने लगेगा। प्रिंट प्रीव्यू से बाहर आने के लिए क्लोज प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक कर दें, आप यहां से बाहर आ जाएंगे। Ms word में अगला ऑप्शन हम समझ लेते हैं। अगला ऑप्शन हमारा है क्लिपबोर्ड। जैसा कि आप देख सकते हैं क्लिपबोर्ड में भी कुछ ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, कट, कॉपी, फॉर्मेट पेंटर और पेस्ट का। तो चलिए एक एक करके इनको समझ लेते हैं। सबसे पहले समझते हैं कट क्या होता है। कट ऑप्शन का यूज हम तब करते हैं जब अपने पैराग्राफ में किसी भी लाइन को काट के कहीं दूसरे स्थान पर पेस्ट करना होता है। तो चलिए कैसे करते हैं इसको हम समझ लेते हैं। तो मान लीजिए सबसे पहले हमने ऊपर वाले लाइन को सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद यहां पर कट ऑप्शन पर हमने क्लिक किया और यहां से वो लाइन डिलीट हो गया। उसके बाद उस लाइन को जहां पर भी आप रखना चाहते हैं वहां पर क्लिक करें। सबसे पहले हम यहां पर रखना चाहते हैं। उसके बाद आप क्लिपबोर्ड में जाकर पेस्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यह है कट ऑप्शन का यूज। उसके बाद अगला ऑप्शन हमारा है कॉपी। कॉपी का यूज हम बेसिकली तब करते हैं जब कोई टेक्स्ट बार बार लिखा जा रहा है या हम किसी भी पैराग्राफ को कॉपी करना चाहते हैं, इसका डुप्लीकेट बनाना चाहते हैं तो उसको हम कॉपी करते हैं। तो सबसे पहले जिसको भी आपको कॉपी करना है उसको सबसे पहले सिलेक्ट कर लें। हम इस वाले पैराग्राफ को कॉपी करना चाहते हैं, इसको सबसे पहले हम सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहां पर कॉपी पर क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद जहां पर भी आप उस कॉपी वाले ऑप्शन को रखना चाहते हैं वहां पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप पेस्ट ऑप्शन पर क्लिक कर दें। तो आप देख सकते हैं इस पैराग्राफ का कॉपी हमने यहां पर करके पेस्ट कर दिया है।
कट और कॉपी में बेसिकली ये अंतर होता है कि कट करने के बाद आप किसी भी टेक्स्ट को कहीं पर भी पेस्ट कर सकते हैं ले जाकर। कॉपी करने के बाद किसी भी हिस्से का, किसी भी टेक्स्ट का आप डुप्लीकेट बनाकर उसको पेस्ट कर सकते हैं कहीं दूसरी जगह पर। उसके बाद अगला ऑप्शन है क्लिपबोर्ड में फॉर्मेट पेंटर। फॉर्मेट पेंटर का यूज हम तब करते हैं जब हमारे पास एक से अधिक हेडिंग है और किसी भी हेडिंग को पर्टिकुलर हमें फॉर्मेट करना होता है और उसके बाद सारे हेडिंग को आप फॉर्मेटिंग नहीं करना चाहते हैं, तब हम फॉर्मेट पेंटर का यूज करते हैं। चलिए जानते हैं कैसे इसका यूज हम करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ हेडिंग हमने यहाँ पर टाइप करके रखे हैं। इन हेडिंग को हमें फॉर्मेट करना है। तो चलिए सबसे पहले किसी एक हेडिंग को हम फॉर्मेट कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद फॉन्ट में आप जाकर यहां से बोल्ड कर दें, उसके बाद अंडरलाइन लगा दें, उसके बाद यहां से टेक्स्ट को कलर कर दें। अब जो भी समय इसमें हमको फॉर्मेटिंग करने में लगा, या तो हम सबको एक एक करके उसी तरह फॉर्मेटिंग करें या अपना समय बचाने के लिए हम फॉर्मेट पेंटर का यूज करें। फॉर्मेट पेंटर का यूज करने के लिए सबसे पहले आप उस टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लें जिसको आपने फॉर्मेट किया है। तो हम सबसे पहले इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहां पर फॉर्मेट पेंटर पर क्लिक कर दें। फॉर्मेट पेंटर पर क्लिक करने के बाद आप दूसरे वाले टेक्स्ट को सिलेक्ट करके छोड़ दें। ये देखिए आपका पहले वाला फॉर्मेटिंग दूसरे वाले फॉर्मेटिंग पर अप्लाई हो गया। इसी प्रकार पहले किए हुए टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग अब सारे हेडिंग पर अप्लाई कर सकते हैं। फॉन्ट ऑप्शन का यूज हम तब करते हैं जब हमें अपने फॉन्ट को कभी चेंज करना हो। जिस भी फॉन्ट को आप चेंज करना चाहते हैं उस फॉन्ट को सबसे पहले आप सिलेक्ट कर लें। ऐसे सिलेक्ट करने के बाद फॉन्ट वाले ऑप्शन के ड्रॉप मेनू पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ ढेर सारे फॉन्ट के ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। जो भी फॉन्ट आपको चाहिए अपने पैराग्राफ के लिए उस फॉन्ट पर आप क्लिक कर देंगे, वो फॉन्ट आपके पैराग्राफ पर अप्लाई हो जाएगा। जैसे हमें एरियल ब्लैक चाहिए, हम इस पर क्लिक करते हैं और आप देख सकते हैं हमारे पैराग्राफ पर एरियल ब्लैक अप्लाई हो गया है। उसके बाद अगला ऑप्शन हमारा है फॉन्ट साइज। यहाँ पर बने ड्रॉप मेनू पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे कुछ नंबर आपको शो होंगे। जो भी नंबर आपको चाहिए उस नंबर पर क्लिक कर देंगे, वो नंबर आपके टेक्स्ट पर अप्लाई हो जाएंगे। इसका भी यूज हम फॉन्ट को इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए, यानी बड़ा और छोटा करने के लिए कर सकते हैं। अगर आप इस वाले ए पर क्लिक करेंगे तो आपका टेक्स्ट बड़ा हो जाएगा और इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका टेक्स्ट छोटा हो जाएगा। क्लियर फॉर्मेटिंग का यूज हम तब करते हैं जब किसी पैराग्राफ पे हम कोई फॉर्मेटिंग करके रखे रहते हैं तब। तो सबसे पहले हम अपने पैराग्राफ को फॉर्मेटिंग कर लेते हैं। फॉर्मेटिंग करने के लिए सबसे पहले आप इसको सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद आप यहां पर कलर कर दें। कलर करने के बाद अंडरलाइन अप्लाई कर दें। उसके बाद अपने फॉन्ट को बोल्ड कर दें। इस पैराग्राफ पे जो हमने फॉर्मेटिंग की है इसको आप अगर हटाना चाहते हैं तो इसको सबसे पहले इसको सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद क्लियर फॉर्मेटिंग पर क्लिक कर देंगे तो आपका फॉर्मेटिंग हट जाएगा। उसके बाद अगला ऑप्शन हमारा है बोल्ड। आप किसी अपने हेडिंग को, टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहते हैं तो आप उसको बोल्ड कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपने हेडिंग को आप सिलेक्ट कर लें ऐसे।
सिलेक्ट करने के बाद बोल्ड पर क्लिक कर दें तो आपका टेक्स्ट बोल्ड हो जाएगा। या पूरे पैराग्राफ को बोल्ड करना चाहते हैं इसको सबसे पहले सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद बी पर क्लिक कर दें, ये बोल्ड हो जाएगा। उसके बाद दिया है इटैलिक। अगर आप अपने हेडिंग को इटैलिक की तरह करना चाहते हो तो इस पर क्लिक कर दें। सिलेक्ट करने के बाद आपकी हेडिंग थोड़ा तिरछे में हो जाएगी, जिसे हम इटैलिक बोलते हैं। अगर आपको अपने हेडिंग या पैराग्राफ पे अंडरलाइन लगाना है तो इस अंडरलाइन पर क्लिक कर देंगे तो आपका अंडरलाइन लग जाएगा आपके पैराग्राफ के नीचे। इसके ड्रॉप मेनू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे अंडरलाइन दिए हुए हैं। जो भी अंडरलाइन आपको चाहिए उस पर सेलेक्ट करके उस पर क्लिक कर देंगे, वो अंडरलाइन अप्लाई हो जाएगा। अगला ऑप्शन हमारा दिया है स्ट्राइक थ्रो। स्ट्राइक थ्रो का यूज बेसिकली हम किसी भी टेक्स्ट को कटा हुआ दिखाने के लिए या रॉन्ग दिखाने के लिए इसका यूज हम करते हैं। तो सबसे पहले जिस भी टेक्स्ट को आप कटा हुआ दिखाना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद स्ट्राइक थ्रो पर आप क्लिक कर देंगे, ये आपका अप्लाई हो जाएगा। इसको अगर आप हटाना चाहते हैं तो इसको सेलेक्ट कर ले। सेलेक्ट करने के बाद इसी पर दोबारा क्लिक कर देंगे, ये आपका हट जाएगा। उसके बाद फॉन्ट में अगला ऑप्शन हमारा है सब स्क्रिप्ट और सुपर स्क्रिप्ट। इनका यूज हम तब करते हैं जब हमें केमिस्ट्री में कोई फॉर्मूला लिखना हो या स्क्वायर की तरह लिखना हो, तब हम इनका यूज करते हैं। तो चलिए कैसे करते हैं उसको हम देख लेते हैं। अब टू को आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद यहां पर आप क्लिक कर दें तो देखिए आपका इस प्रकार ये हो जाएगा एच टू ओ। अगर आप टू को ऊपर की तरफ करना चाहते हैं तो इसको सेलेक्ट करके आप यहां पे सब स्क्रिप्ट पर क्लिक कर देंगे, ये टू ऊपर की तरफ हो जाएगा। उसके बाद अगला ऑप्शन हमारा है चेंज द केस का। इसका यूज हम अपने टेक्स्ट को चेंज करने के लिए करते हैं। जैसे आपने कहीं स्मॉल लेटर लिखा हुआ है, आप बिना डिलीट किए उसको कैपिटल में लिखना चाहते हैं तो इस ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। अगर आपने कैपिटल टाइप कर दिया है, उसको स्मॉल में लिखना चाहते हैं तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसमें और भी ऑप्शन दिए हुए हैं, चलिए एक एक करके समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसको सिलेक्ट करते हैं और इसके ड्रॉप मेनू पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन दिया है सेंटेंस केस पर, इस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपका देखिए नॉर्मल टेक्स्ट हो जाएगा। उसके बाद ड्रॉप मेनू पर फिर क्लिक करेंगे, उसके बाद दिया है लोअर केस, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका कैपिटल से स्मॉल हो जाएगा। उसके बाद अगला ऑप्शन इसमें दिया अपर केस, अपर केस पर आप क्लिक करेंगे तो सारे टेक्सेस आपके कैपिटल हो जाएंगे। फिर इसमें अगला ऑप्शन दिया है कैपिटल इज वर्ड, इस पर आप क्लिक करेंगे तो प्रत्येक टेक्स्ट का लेटर कैपिटल हो जाएगा। उसके बाद अगला ऑप्शन इसमें दिया हुआ है टोंगल केस का, इस पर यदि आप क्लिक करते हैं तो प्रत्येक लेटर का पहला लेटर छोटा हो जाएगा, बाकी सारे टेक्सेस क्या हो जाएंगे, कैपिटल्स हो जाएंगे। उसके बाद फॉन्ट में अगला ऑप्शन दिया हुआ है टेक्स्ट हाईलाइट कलर। तो जब भी आपको अपने पैराग्राफ को हाईलाइटेड करना है तो सबसे पहले इसको आप सेलेक्ट कर लें और यहां पे इसके बने ड्रॉप मेनू पर क्लिक कर दें और यहां से येलो वाले कलर पर क्लिक कर दें। तो ऐसे आप अपने पैराग्राफ के किसी भी हिस्से को हाईलाइट कर सकते हैं। अगर आप इसको हटाना चाहते हैं तो सबसे पहले इसको आप सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद ड्रॉप मेनू पर क्लिक करें, यहाँ पे नो कलर का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर क्लिक कर दें। तो ऐसे आप टेक्स्ट हाईलाइट कलर को हटा सकते हैं। फॉन्ट ऑप्शन में अगला ऑप्शन हमारा दिया है टेक्स्ट कलर। जब भी आपको अपने टेक्स्ट को कलर करना होगा तो आप टेक्स्ट कलर का यूज कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए हमको इस पूरे पैराग्राफ को ही कलर करना है तो सबसे पहले इसको हम सिलेक्ट कर लिए। सिलेक्ट करने के बाद इसके बने ड्रॉप मेनू पर क्लिक कर दें। यहाँ पे अलग अलग कलर आपको देखने को मिलेगा, जो भी कलर आपको चाहिए उस कलर पर आप क्लिक कर दें तो वो कलर आपके टेक्स्ट पर अप्लाई हो जाएंगे।